नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे आधार कार्ड में फोटो बदलने के तरीकों को लेकर। आधार कार्ड और पैन कार्ड को लेकर एक कहावत खूब प्रचलित है कि वोटर आईडी और आधार पर जितनी खराब फोटो दिखती है, व्यक्ति उतना खराब होता नहीं है। ऐसे में अगर आपके आधार कार्ड का फोटो अच्छी नहीं लग रही है तो आप उसे बदल सकते हैं। ऐसे में आप कहेंगे कि इसे बदलना टेढ़ी खीर है, लेकिन यह बहुत ही आसान है। तो आइए जानते हैं कैसे आधार कार्ड में लगी फोटो को हम आसानी से बदले। तो आइए इसे हम स्टेप बाय स्टेप समझेंगे और एक एक करके हम आगे जानेंगे कि इसका कैसे कैसे हम बदल सकते हैं। तो सबसे पहले आप UIDAI की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं, जहां पे गेट आधार सेक्शन में जाकर आप आधार नामांकन अपडेट फॉर्म को डाउनलोड कर लें। इसके बाद फॉर्म को सही तरीके से भरें और उसे आधार नामांकन केंद्र पर जाकर जमा कर दें। इसके बाद नामांकन केंद्र पर आपको फिंगरप्रिंटिंग, रेटिना स्कैन और फोटोग्राफ को दोबारा कैप्चर किया जाएगा। अपने आधार जानकारी को अपडेट करवाने के लिए आपको पचास रुपए के शुल्क का भुगतान करना होगा। आपके फोटो को अपडेट करने का आवेदन जैसे ही स्वीकार किया जाएगा, आपको एक URN या फिर आपको अपडेट रिक्वेस्ट नंबर प्राप्त हो जाएगा। इस नंबर के जरिए आप अपने आवेदन को ऑनलाइन ट्रैक कर सकते हैं। अपडेट पिक्चर के साथ आपको नया आधार कार्ड लगभग 90 दिनों में मिल जाएगा। यदि आप आधार सेवा केंद्र नहीं जाना चाहते हैं तो आप UIDAI के क्षेत्रीय कार्यालय को लिखकर अपने आधार कार्ड में सुधार या फिर अपडेट करवा सकते हैं। इसके लिए UIDAI portal पर जाकर वहां से आधार कार्ड update correction form को डाउनलोड करें। अब आप उस फॉर्म में पूछी गई सभी जानकारियों को भर दें। भरने के बाद UIDAI के क्षेत्रीय कार्यालय के नाम आधार कार्ड अपडेट करने के लिए एक लेटर लिखें। इसके पत्र के साथ ही सेल्फ अटेस्टेड फोटो यानी कि साइन किया हुआ फोटो अटैच कर दें। फॉर्म और पत्र दोनों को UIDAI के पोस्ट ऑफिस पे आप उसे पोस्ट कर दें। दो हफ्ते के अंदर आपको नई फोटोग्राफ के साथ एक नया आधार कार्ड मिल जाएगा। आइए आप जानते हैं कहां-कहां आधार कार्ड का इस्तेमाल किया जाता है और इसके क्या-क्या फायदे हैं। आधार कार्ड से आप बैंक का खाता खुलवा सकते हैं। इसके साथ ही आप पेंशनधारी हैं तो पेंशन के साथ आधार की भी खास जरूरत होती है। इसके बाद स्टॉक मार्केटिंग निवेश में जो है आधार कार्ड की खासी जरूरत होती है। इसके बाद पासपोर्ट अगर आप बनवाना चाहते हैं तो इसमें जो है आधार कार्ड की जरूरत होती है। पीएफ के लिए पैसा निकालना चाहते हैं तो यहाँ भी आधार कार्ड की जरूरत है। उसके बाद एलपीजी सिलेंडर का ट्रांसफर करवाना चाहते हैं, यानी कि आप एक जगह से दूसरी जगह अगर कहीं रहने के लिए जा रहे हैं तो ऐसी स्थिति में जो है आपको एलपीजी सिलेंडर ट्रांसफर के लिए भी आधार कार्ड की जरूरत होगी। उसके बाद डिजिटल लॉकर सुविधा लेने के लिए भी आपको जो है आधार कार्ड की जरूरत होगी। इसके साथ ही जनधन योजना के लिए भी जो है आधार कार्ड की आप जरूरत होगी। इसके साथ ही साथ राज्य और केंद्र सरकार की योजनाएं जो है उसका अगर आप लाभ लेना चाहते हैं तो आपके पास आधार कार्ड होना जरूरी है। तो अब तक हमने जाना कि कैसे आधार कार्ड में जो है हम अपना फोटो बदलवा सकते हैं। ऐसे ही और भी जानकारियों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। बाद।